प्रिष्ट संख्या एक सव दो जामुन का पेड रात को बड़े जोर का जखकर चला सेकरेटेरियेट के लौन में जामुन का एक पेड गिर पड़ा सवेरे को जब माली ने देखा तो उसे पता चला कि पेड के नीचे एक आदमी दभा पड़ा है माली दोड़ा दोड़ा चपरासी के पास गया चपरासी दोड़ा दोड़ा क्लर्क के पास गया और क्लर्क दोड़ा दोड़ा सुपरिंटेंडेंडेंट के पास गया सुपरिंटेंडेंडेंट दोड़ा दोड़ा बाहर लौन में आया मिनिटों में गिरे पेड के नीचे दबे आदमी के चारों और भीड इकठी हो गई प्रिश्ट संख्या एक सो तीन बेचारा जामुन का पेड कितना फलदार था एक क्लर्क बोला और इसकी जामुने कितनी रसीली होती थी दूसरा क्लर्क याद करते हुए बोला मैं फलों के मौसम में जोली भर कर ले जाता था मेरे बच्चे इसकी जामुने कितनी खुशी से खाते थे तीसरा क्लर्क लगभग रुआसा होकर बोला मगर यह आदमी माली ने दबे हुए आदमी की तरफ इशारा किया हाँ यह आदमी सुप्रिटेंडन्ट सोच में पड़ गया पता नहीं जिन्दा है कि मर गया एक चपरासी ने पूछा मर गया होगा इतना भारी पेड जिसकी पीट पर गिरे वह अब बच कैसे सकता है दूसरा चपरासी बोला नहीं मैं जिन्दा हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी कठिंता से कराते हुए कहा जिन्दा है एक लर्क ने ताजुप से कहा पेड को हटा कर इसे जल्दी से निकाल देना चाहिए माली ने सुझाव दिया मुश्किल मालूम होता है एक सोस्त काम चोर और मोटा चपरासी बोला पेड का तना बहुत भारी और वजनी है क्या मुश्किल है माली बोला अगर सुपरिंटेंडेंट साहब हुक्म दे तो अभी 15-20 माली, चपरासी और क्लर्क लगा कर पेड के नीचे से दबे हुए आदमी को निकाला जा सकता है माली ठीक कहता है बहुत से कलर्क एक साथ बोल पड़े लगाओ जोर, हम तयार हैं एक साथ बहुत से लोग पेड को उठाने को तयार हो गए ठैरो सुपरिंटेंडेंडेंट बोला मैं अंडर सेक्रेटरी से पूछ लू प्रिष्ट संख्या एक सोचार डिप्टी सेक्रेटरी ने अंडर सेक्रेटरी से कहा फाइल चलती रही इसी में आधा दिन बीट गया दो पहर के खाने पर दबे हुए आदमी के चारो और बहुत भीड हो गई थी लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे कुछ मनचले क्लरकों ने समस्या को खुद ही सुलजाना वे हुकूमत के फैसले का इंतिजार किये बिना पेड को अपने आप हटा देने का निश्चे कर रहे थे कि इतने में सुपरिंटेंडेंट फाइल लिए भागा भागा आया बोला हम लोग खुद इस पेड को हटा नहीं सकते हम लोग व्यापार विभाग से संबंधित हैं और यह पेड की समस्या है जो क्रिशी विभाग के आधीन है दूसरे दिन क्रिशी विभाग से उत्तर आया कि पेड व्यापार विभाग के लौन में गिरा है इसलिए इस पेड को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी व्यापार विभाग पर पढ़ती है यह उत्तर पढ़कर व्यापार विभाग को घुस्सा आ गया उन्होंने फौरण लिखा कि पेड़ों को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी क्रिशी विभाग पर लागू होती है व्यापार विभाग का इससे कोई संबंध नहीं है दूसरे दिन भी फाइल चलती रही शाम को जवाब आ गया हम इस मामले को होटी कल्चर डिपार्टमेंट के हवाले कर रहे हैं क्योंकि यह एक फलदार पेड़ का मामला है और एगरिकल्चर डिपार्टमेंट अनाज और खेती बाड़ी के मामलों में फैसला करने का हगदार है जामूं का पेड़ चूंकि एक फलदार पेड़ है इसलिए यह पेड़ होटी कल्चर डिपार्टमेंट के अंतरगत आता है रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भात खिलाया जबकि उसके चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग गानून को अपने हाथ में लेकर पेड़ को खुद से हटवाने की कोशिश न करें मगर एक पुलिस कॉंस्टेबल को दया आ गई और उसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी प्रिश्ट संख्या 105 माली ने दबे हुए आदमी से कहा तुम्हारी फाइल चल रही है उमीद है कल तक फैसला हो जाएगा दबा हुए आदमी कुछ नहीं बोला माली ने पेड के तने को ध्यान से देख कर कहा अच्छा हुआ कि तना तुम्हारे कूले पर गिरा अगर कमर पर गिरता तो रीड की हड़ी तूट जाती दबा हुए आदमी फिर भी कुछ नहीं बोला माली ने फिर कहा तुम्हारा यहां कोई वारिस है, तो मुझे उसका अता-पता बताओ, मैं उन्हें खबर देने की कोशिश करूँगा मैं लावारिस हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा माली खेद प्रकट करता हुआ, वहां से हट गया तीसरे दिन हौटी कल्चर डिपार्टमेंट से जवाब आ गया बड़ा कड़ा जवाब था और वेंगे पून हौटी कल्चर डिपार्टमेंट का सेकरेटरी साहित ते प्रेमी आदमी जान पड़ता था उसने लिखा था, आश्चर है, इस समय जब हम पेड लगाओ स्कीम उचे स्तर पर चला रहे हैं हमारे देश में ऐसे सरकारी अफसर मौजूद हैं जो पेडों को काटने का सुझाओ देते हैं और वह भी एक फलदार पेड को, और वह भी जामून के पेड को, जिसके फल जनता बड़े चाओ से खाती है हमारा विभाग किसी भी हालत में इस फलदार पेड को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता अब क्या किया जाए? इस पर एक मनचले ने कहा अगर पेड काटा नहीं जा सकता, तो इस आदमी को ही काट कर निकाल लिया जाए? ये देखिए, उस आदमी ने इशारे से बताया अगर इस आदमी को ठीक बीच में से, यानि धर से काटा जाए, तो आधा आदमी इधर से निकल आएगा आधा आदमी उधर से बाहर आ जाएगा और पेड़ वहीं का वहीं रहेगा मगर इस तरह तो मैं मर जाओंगा दबे हुए आदमी ने आपत्ती प्रकट करते हुए कहा यह भी ठीक कहता है एक लर्क बोला प्रिश्ट संख्या 104 आदमी को काटने वाली युकती प्रस्तुत करने वाले ने भरपूर विरोध किया आप जानते नहीं हैं आज कल प्लास्टिक सर्जरी कितनी उन्नती कर चुकी है मैं तो समझता था अगर इस आदमी को बीच से काट कर निकाल लिया जाए तो प्लास्टिक सर्जरी से धर के स्थान से इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है इस बार फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया गया मेडिकल डिपार्टमेंट ने फोरण एक्शन लिया और जिस दिन फाइल उनके विभाग में पहुँची उसके दूसरे ही दिन उन्होंने अपने विभाग का सबसे योग्य प्लास्टिक सर्जन चान बीन के लिए भेज दिया सर्जन ने दबे हुए आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसका स्वास्य देखकर खून का दबाव देखा नाड़ी की गती को परखा दिल और फेपड़ों की जाच करके रिपोर्ट भेज दी कि इस आदमी का प्लास्टिक आउपरेशन तो हो सकता है और आउपरेशन सफल भी होगा मगर आदमी मर जाएगा इसलिए यह फैसला भी रद्द कर दिया गया रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुह में खिचरी डालते हुए उसे बताया कि अब मामला उपर चला गया है सुना है कि कल सेकरेटेरियेट के सारे सेकरेटेरियों की मीटिंग होगी उसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा उमीद है सब काम ठीक हो जाएगा दबा हुआ आदमी एक आह भर कर धीरे से बोला ये तो माना की तगाफल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक माली ने अचंबे से मुँ में उंगले दबाली और चकित भाव से बोला क्या तुम शायर हो दबे हुए आदमी ने धीरे से सिर हिला दिया दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया चपरासी ने कलर्क को कलर्क ने हेड कलर्क को थोड़ी ही देर में सेकरेटेरियट में यह अफवाह फैल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है पस फिर क्या था लोगों का जुंड का जुंड शायर को देखने के लिए उमढ़ पड़ा प्रिष्ट संख्या 107 इसकी चर्चा शहर में भी फैल गई और शाम तक गली गली से शायर जमा होने शुरू हो गए सेकरेटेरियट का लौन भाती भाती के कवीयों से भर गया और दबे हुए आदमी के चारों और कवी सम्मेलन का सावातावरन उत्पन हो गया सेकरेटेरियट के कई कलर्क और अंडर सेकरेटरी तक जिन्हें साहित्ते और कवीता से लगाओ था रुख गये कुछ शायर दबे हुए आदमी को अपनी कवीताएं और दोहे सुनाने लगे कई कलर्क उसको अपनी कवीता पर आलोचना करने को मजबूर करने लगे जब ये पता चला कि दबा हुआ आदमी एक कवी है तो सेकरेटेरियट की सब कमेटी ने फैसला किया कि चुकी दबा हुआ आदमी एक कवी है इसलिए इस फाइल का संबंद ना एगरिकल्चर डिपार्टमेंट से है ना होटी कल्चर डिपार्टमेंट से है बलकि सिर्फ कल्चरल डिपार्टमेंट से है कल्चरल डिपार्टमेंट से अनुरोथ किया गया कि जल्द से जल्द मामले का फैसला करके अभागे कभी को इस फलदार पेड से छुटकारा दिलाया जाए फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के अनेक विभागों से गुजरती हुई साहित अकादमी के सेकरेटरी के पास पहुची बिचारा सेकरेटरी उसी समय अपनी गाड़ी में सवार होकर सेकरेटरियट पहुचा और दबे हुए आदमी से इंटर्वियू लेने लगा तुम कभी हो? उसने पोचा जी हाँ दबे हुए आदमी ने जवाब दिया किस उपनाम से शोभी थो? ओस ओस? सेकरेटरी जोड से चीखा क्या तुम वही ओस हो? जिसका गद्य संग्रह ओस के फूल अभी हाल ही में प्रकाशित हुआ है दबे हुए कभी ने हुंकार में सिरहिलाया क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो? सेकरेटरी ने पूछा नहीं प्रिश्ट संख्या एक सो आठ आश्चेर यह है सेकरेटरी जोड से चीखा इतना बड़ा कभी ओस के फूल का लेखक और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं है? उफ! कैसी भूल हो गई हमसे? कितना बड़ा कभी और कैसी अंधेरी गुमनामी में दबा पड़ा है? गुमनामी में नहीं एक पेड के नीचे दबा हूँ कृप्या मुझे इस पेड के नीचे से निका लिए? अभी बंदोबस्त करता हूँ सेकरेटरी फॉरन बोला और फॉरन उसने अपने विभाग में रिपोर्ट की दूसरे दिन सेकरेटरी भागा भागा कभी के पास आया और बोला मुवारक हो मिठाई खिलाओ हमारी सरकारी साहित अकादमी ने तुम्हें अपनी केंद्रिये शाखा का मेंबर चुन लिया है यहलो मगर मुझे इस पेड़ के नीचे से तो निकालो दबे हुए आदमी ने कराह कर कहा उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और उसकी आँखों से मालूम होता था कि वह घोर पीड़ा और दुख में पड़ा है यह हम नहीं कर सकते सेकरेटरी ने कहा और जो हम कर सकते थे वह हमने कर दिया है बलकि हम तो यहां तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुमारी बीवी को वजीफा दे सकते हैं अगर तुम दर्ख्वास्त दो तो हम वह भी कर सकते हैं मैं अभी जीवित हूँ कभी रुक रुक कर बोला मुझे जिन्दा रखो मुसीबत यह है सरकारी साहित्यक आदमी का सेकरेटरी हाथ मलते हुए बोला हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से संबंधित है पेड काटने का मामला कलम दवाद से नहीं आरी कुलहारी से संबंधित है उसके लिए हमने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को लिख दिया है और अरजेंट लिखा है कल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आकर इस पेड को काट देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी माली बहुत खुश था दबे हुए आदमी का स्वास्थय जवाब दे रहा था मगर वह किसी ना किसी तरह अपने जीवन के लिए लड़े जा रहा था कल तक, कल सवेरे तक, किसी ना किसी तरह उसे जीवित रहना है दूसरे दिन जब फॉरिस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुलाडी लेकर पहुँचे तो उनको पेड काटने से रोक दिया गया मालूम हुआ कि विदेश विभाग से हुक्म आया था कि इस पेड को ना काटा जाए कारण यह था कि इस पेड को दस साल पहले के लिए बिगड जाएंगे मगर एक आदमी की जान का सवाल है एक कलर्ख चिल लाया दूसरी और दो राज्जियों के संबंधों का सवाल है दूसरी कलर्ख ने पहले कलर्ख को समझाया और यह तो समझो कि पीटोनिया सरकार हमारे राज्ये को कितनी साहता देती है। क्या हम उनकी मित्रता की खातिर एक आदमी के जीवन का भी बलिदान नहीं कर सकते। कवी को मर जाना चाहिए। अंडर सेक्रेटरी ने सुप्रिंटेंडेंट को बताया। आज सवेरे प्रधान मंत्री दोरे से वापस आ गए हैं। आज चार बजे विदेश विभाग इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा। जो वे फैसला देंगे वही सबको स्विकार होगा। शाम के पाँच बजे स्वेम सुप्रिंटेंडेंडेंट कभी की फाइल लेकर उसके पास आया। सुनते हो। आते ही वे खुशी से फाइल को हिलाते हुए चिलाया। प्रधान मंत्री ने इस पेड़ को काटने का हुकम दे दिया। और इस घटना की सारी अंतरराष्ट्री जिम्मेदारी अपने सिर पर ले ली है। कल यह पेड काट दिया जाएगा और तब तुम संकट से छुटकारा हासिल कर लोगे। सुनते हो आज तुम्हारी फाइल पूर्ण हो गई। प्रिष्ट संख्या 110 मगर कभी का हाथ ठंडा था, आँखों की पुतलियां निर्जीव और चीटियों की एक लंबी पांथ उसके मुँ में जा रही थी। उसके जीवन की फाइल भी पूर्ण हो चुगी थी। अभ्यास पाठ के साथ एक, बेचारा जामून का पेड, कितना फलदार था और इसकी जामूने कितनी रसीली होती थी। कह ये समवाद कहानी के किस प्रसंग में आये हैं। ख, इससे लोगों की कैसी मानसिक्ता का पता चलता है। दो, दबा हुआ आदमी एक कवी है। यह बात कैसे पता चली और इस जानकारी का फाइल की यात्रा पर क्या असर पड़ा। तीन, क्रिशी विभाग वालों ने मामले को होटी कल्चर विभाग को सौपने के पीछे क्या तर्क दिया। चार, इस पाठ में सरकार के किन-किन विभागों की चर्चा की गई है और पाठ से उनके कारे के बारे में क्या अंदाजा मिलता है। पाठ के आसपास एक, कहानी में दो प्रसंग ऐसे हैं जहां लोग पेड के नीचे दबे आदमी को निकालने के लिए कटी बद्ध होते हैं। ऐसा कब-कब होता है और लोगों का यह संकल दोनों बार किस-किस वजह से भंग होता है। दो, यह कहना कहां तक युक्ति संगत है कि इस कहानी में हास्से के साथ-साथ करुणा की भी अंतरधारा है। अपने उत्तर के पक्ष में तरक दें। तीन, यदि आप माली की जगह पर होते, तो हुकूमत के फैसले का इंतिजार करते या नहीं? अगर हां, तो क्यों? और नहीं, तो क्यों? शीर्शक सुझाईए। कहानी के वैकलपिक शीर्शक सुझाएं। निम्नलिखित बिंदूओं को ध्यान में रखकर शीर्शक गढ़े जा सकते हैं। प्रिश्ट संख्या 111 कहानी में बार-बार फाइल का जिक्र आया है और अंत में दबे हुए आदमी के जीवन की फाइल पूर्ण होने की बात कही गई है। दो, सरकारी दफतरों की लंबी और विवेख हीन कारे प्रणाली की ओर बार-बार इशारा किया गया है। कहानी का मुखे पात्र उस विवेख हीनता का शिकार हो जाता है। यह एक संयुक्त वाक्य है जिसमें दो स्वतंत्र वाक्यों को समानाधी करण, समुच्य बोधक, शब्द और से जोड़ा गया है। संयुक्त वाक्य को इस प्रकार सरल वाक्य में बदला जा सकता है। इसकी चर्चा शहर में फैलते ही शाम तक गली-गली से शायर जमा होने शुरू हो गए। पाठ में से पाँच संयुक्त वाक्यों को जुनिये और उन्हें सरल वाक्य में रुपांदरित करिये। तीन, साक्षातकार अपने आप में एक विधा है। जामुन के पेड के नीचे दबे आदमी के फाइल बंध होने अर्थात मृत्यों के लिए जिम्मेदार किसी एक विक्ती का कालपनिक साक्षातकार करें और लिखें। शब्द छवी जक्कड यानि आंधी रुआसा यानि रोनी सूरत ताज्युब यानि आश्चेर्य होटी कल्चर यानि उद्यान क्रिशी एक्रिकल्चर यानि क्रिशी तगाफुल यानि विलंब, देर या उपेक्षा।